तो हेलो गाइज़, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप बहुत बहुत बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Instagram Reels Par text videos कैसी बनाई जाती हैं। आप उन टेक्स्ट वीडियोज़ को किसी भी तरह बना सकते हो, या तो किसी नॉर्मल बैकग्राउंड पर ब्लैक या वाइट नॉर्मल, या फिर किसी डाउनलोडेड बैकग्राउंड पर, या फिर खुद अपने फ़ोटो पर कुछ लिखा हुआ आ रहा है, म्यूज़िक लगा हुआ है, तो इस तरह के वीडियोज़ आप एडिट कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों उसके लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, आप कोई भी ले सकते हो, काइनमास्टर, पावर डायरेक्टर। मैं आपको काइनमास्टर से करके दिखाता हूँ। जैसे ही मैंने काइनमास्टर पर क्लिक किया, काइनमास्टर पर क्लिक करने के बाद आपको मतलब कोई भी ऐप हो उसमें ऐसा रेशियो सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा, पावर डायरेक्टर हो चाहे काइनमास्टर हो, तो आपको सिलेक्ट करना है रेशियो नौ रेशियो सोलह। तो जैसे ही आप इसे सिलेक्ट करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का बैकग्राउंड आएगा। आपका बैकग्राउंड मतलब ब्लैक रहेगा, आपको यहाँ से बैकग्राउंड सिलेक्ट करना है। अगर आपने डाउनलोड किया है तो आपको अपने स्क्रीनशॉट या फिर मतलब डाउनलोड वाले ऑप्शन फोल्डर में से लेना पड़ेगा। तो अभी मैं तो कर रहा हूँ मीडिया में जाके जो मतलब काइनमास्टर का ऐप है उसमें ही जो बैकग्राउंड्स है वही सिलेक्ट कर रहा हूँ। जैसे इसमें इतने ही बैकग्राउंड है तो मैं ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ आपको समझाने के लिए। और इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट करने के बाद इसको आपको उतना रखना है जितनी आपको वीडियो शूट करनी है। मेरे हिसाब से तो चौदह या पंद्रह या बीस सेकंड तक की होगी Instagram Reels पर। तो इस तरह के बाद सिलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या है, आपको लेयर के ऑप्शन पर जाना है। ये लेयर का ऑप्शन है। इस लेयर के ऑप्शन पर आने के बाद आपको media, effect, overlay, text, handwriting ये ऑप्शंस मिलेंगे। लेकिन हमें करना क्या है, हमें टेक्स्ट लिखना है इस पर। तो यहाँ पे मैं आपको लिख के दिखाता हूँ कुछ भी लाइन। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। तो जैसे मैंने ये लिख दिया दोस्तों, तो भी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसे सिलेक्ट। जैसे मैं आपको बताता हूँ, जैसे ऐसे आपको मतलब कुछ इस तरह से लिखना है ताकि अलग-अलग थोड़ा पार्ट हो जाए। तो आप इसमें बीच में भी स्पेस दे सकते हैं, के लिए के बाद स्पेस और खोना पड़ता है इसके बाद स्पेस। जैसे मैंने ये लिख दिया नॉर्मल, तो यहाँ से ओके कर देना। ओके करने के बाद आपको छोटा बड़ा जैसा भी करना हो वैसा कर लेना है। यहाँ से ऐसा करने के बाद आपको सबसे पहले तो करना क्या है, जितनी आपका बैकग्राउंड या वीडियो होने वाली है उतना इसको टेक्स्ट को कर लेना है ताकि ये वहाँ तक चलता रहे। उसके बाद आपको इसी पर टेक्स्ट पर क्लिक करके यहाँ पे जो एडिटिंग है सारी इस टेक्स्ट से ही रिलेटेड है, ये टेक्स्ट से ही रिलेटेड एडिटिंग आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे हमें सबसे पहले तो इसका फ़ॉन्ट सिलेक्ट करता हूँ मैं। फ़ॉन्ट में जाके आप जो अच्छा लगे वो कर लेना। मैं आपको समझाने के लिए ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ, रोबोटो ब्लैक। तो इसको सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह से इसका फ़ॉन्ट चेंज हो जाएगा, थोड़ा अच्छा लगेगा। उसके बाद आपको इस पर कलर करना है। कलर मैं रेड कर लेता हूँ। आप अपने बैकग्राउंड के हिसाब से करना, कुछ ऐसा मत करना कि रेडी बैकग्राउंड और रेडी कलर कर लो तो कुछ नहीं दिखेगा। तो इसको सिलेक्ट करने के बाद आपको करना क्या एनिमेशन। इसमें एनिमेशन है इन एनिमेशन, आउट एनिमेशन। तो pop, slide right, slide left, बहुत सारे हैं। जैसे मैंने स्लाइड लेफ्ट कर लिया, उसके बाद अब मैं आउट एनिमेशन करता हूँ, आउट एनिमेशन स्लाइड राइट कर लेता हूँ। जैसे मैंने ये दोनों कर लिए, फेड कर लिया, इसको सिलेक्ट करने के बाद फिर आपको करना क्या है, यहाँ पे ओवरले एनिमेशन में आना है। ओवरले एनिमेशन में फ्लिकर, पल्स, जिटर, कुछ ऐसा करना जो लोगों को समझ भी आ जाए। रिंग, ये तो कुछ बकवास लग रहा है। फ्लोटिंग, ऐसे कुछ मतलब जो भी आपको एनिमेशन सेलेक्ट करने हैं वो कर लेने हैं। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे दिखाया जाएगा अल्फ़ा कैपेसिटी। तो अल्फ़ा कैपेसिटी में होगा कि ये जो मतलब आपका लिखा हुआ है इसका पता चलेगा कितना आपको दिखाना है। जैसे इतना करूँगा तो कम हो जाएगा, इतना तो मतलब आपको फुल करना है, कितना करना है। उसके बाद आपको रोटेट मिररिंग है। रोटेट मिररिंग में आपको इस तरह से उल्टा सीधा दिखेगा, तो ये तो इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे जो ग्लो है, आउटलाइन है, आउटलाइन भी आप कर सकते हो जैसे आपको करनी है। बैकग्राउंड कलर भी आप कर सकते हो, आपको करना है तो। तो यहाँ से कुछ इस तरह से लिखा जाएगा, ये जो भी कुछ आप यहाँ से मतलब पूरा अपने माइंड से कर सकते हो, मैं आपको ओनली समझा रहा हूँ। तो जैसे मैंने इसको इतना कर दिया, इतना करने के बाद अब आपको इस पर लगाना है म्यूज़िक। तो म्यूज़िक लगाने के लिए आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे आ जाना है जो ऑडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस पर। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल में बहुत सारे ऑडियोज़ आपको दिख जाएंगे जितने भी आपके पड़े हैं। तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो आराम से। लेकिन मेरे पास एक वीडियो है, मैं उसका म्यूज़िक लगाऊंगा। तो आपको लेयर मीडिया में जाना, अगर आपके पास भी ऐसी कोई वीडियो है तो। जैसे ये डाउनलोडेड है तो इस पर डाउनलोड पे मैंने क्लिक किया तो ट्रिम के ऑप्शन पर आना है और एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर ली और वीडियो कर दिया मैंने डिलीट। तो अब मैं इसको चलाता हूँ। तो दोस्तों कॉपीराइट की वजह से मैं पूरा नहीं चलाऊंगा। तो आपका मतलब म्यूज़िक कम रहता है, वीडियो ज़्यादा हो जाती है, तो वीडियो को आपको कर लेना है ट्रिम टेक्स्ट और वीडियो ट्रिम टू राइट, और बैकग्राउंड को भी आप आपको कर लेना है ट्रिम टू राइट। तो आप देख सकते हैं हमारी मतलब तेरह सेकंड की वीडियो तैयार हो चुकी है, बन के म्यूज़िक भी लग चुका है। और यहाँ से आप इसे सीधा कर सकते हैं एक्सपोर्ट शेयर पे जाके, और यहाँ से सीधा एक्सपोर्ट कर सकते हैं सात सौ अस्सी एक हज़ार अस्सी पिक्सल में। छः एम बी की होगी सात सौ बीस में और तेरह की हो जाएगी एक हज़ार अस्सी में। यहाँ से एक्सपोर्ट करने के बाद आप सीधा अपलोड कर सकते हो इंस्टाग्राम पर। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना। तो thank you.